आज हम एरिया क्लासिफिकेशन के बारे में बात करेंगे। हम सब जानते हैं कि क्लासिफाइड एरिया में, Clean Area में grade A, grade B, grade C, grade D होता है। हम सबको पता है कि ये एरियाज होते हैं, बट ये वाई दिस क्लासिफिकेशन, ये क्लासिफिकेशन क्यों है, ये क्लासिफिकेशन क्यों ज़रूरी है, इसका क्या महत्व है, इसके बारे में हम आज बात करेंगे। तो चलिए समझते हैं कि पहले तो what is area classification, area classification क्या है। तो फार्मास्यूटिकल के अंदर सभी एरिया को एक क्लीनिंग ग्रेड दिया हुआ है कि grade D, grade C, grade B and grade A, और हर एरिया का अलग-अलग उपयोग है, नेसेसिटी है। वो क्या है वो उसके बारे में थोड़ा समझेंगे। जब हम बात करते हैं कि क्लासिफाइड एरिया, तो what is classified area कि एक certain amount of particle counts defined है, वो आपको गूगल पे मिल जाएगा, उसके बारे में मैं बात नहीं करूंगा। मैं ये इसलिए बात करूंगा कि ये क्लासिफिकेशन क्यों ज़रूरी है और क्लासिफिकेशन क्यों दिया जाता है। जब हम फार्मास्यूटिकल में काम करते हैं, जब इंजेक्टेबल में काम करते हैं, तो ज़रूरी है कि जो पार्टिकल्स है विद इन द एरिया वो लिमिट में होने चाहिए, और वो लिमिट को डिफाइन किया गया है grade A, grade B, grade C, grade D and control but not classified. अब स्टार्ट करते हैं Grade A से। What is grade A? तो जब हम इंजेक्टेबल मैन्युफैक्चरिंग की बात करते हैं तो जहाँ पे भी मेरा स्टराइल आर्टिकल ओपन हो रहा है, जहाँ पे भी मेरा स्टेरिलिटी एश्योरेंस की मुझे ज़रूरत है, वो एरिया Grade A होना चाहिए। एसेप्टिक मैन्युफैक्चरिंग में क्या होता है कि हम सारी चीज़ों को अलग अलग स्टरलाइज करते हैं। फॉर एग्जांपल फिलिंग असेंबलिंग को अलग स्टरलाइज किया, रबर स्टॉपर को अलग स्टरलाइज किया, सील्स को अलग स्टरलाइज किया, जो गारमेंट हम पहनते उसको अलग स्टरलाइज किया, प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर किया, उसको स्टराइल फिल्टर किया स्टराइल वेसल के अंदर, उसको लेके आए, उसको फिल करना है। अब वो एक्सपोज होने वाला है Grade A में। हम वायल में फिल करने वाले हैं तो हमने देखा कि वायल को हम डिपायरोजनेट करते हैं, टनल के अंदर हम स्टरलाइज करते हैं, रबर स्टॉपर को ऑटोक्लेव में स्टरलाइज करते हैं, फिलिंग असेंबलिंग को ऑटोक्लेव में स्टरलाइज करते हैं। तो ये सब स्टरलाइज करने के बाद एक साथ हम एसेप्टिक एनवायरनमेंट में उसको साथ में ले आते हैं। जो एसेप्टिक एनवायरनमेंट चाहिए वो क्लीन चाहिए, जहाँ पे मैं ये सारा का सारा एक्सपोज करने वाला हूँ, मेरी वायल्स, मेरे स्टॉपर्स, मेरी फिलिंग असेंबली, जहाँ पे मैं हाथ डाल के काम करने वाला हूँ, मेरे टूल्स, मेरे फॉर्सेप्स, ये जो मैं काम करने वाला हूँ वो एरिया मुझे एब्सोल्युटली क्लीन चाहिए। वो एरिया कौन सा है? वो एरिया को हम बोलते हैं Grade A. यहाँ पे मुझे माइक्रोबियल काउंट जीरो चाहिए, limit is less than one means zero. यहाँ पे माइक्रोबियल काउंट कुछ भी नहीं चाहिए। पार्टिकुलेट काउंट Particulate count का लिमिट है थ्री तीन हज़ार पाँच सौ बीस, three thousand five hundred twenty is the particulate count and that too NVPC non viable particulate count. Particulate count क्यों ज़रूरी है? ऐसा माना जाता है कि ऐसा हम समझते हैं कि अगर पार्टिकल है तो वो बैक्टीरिया का कैरियर मैकेनिज्म की तरह एक्ट करता है, वो बैक्टीरिया को अपने साथ लेके जाएगा। इसके लिए हम पार्टिकल काउंट मेज़र करते हैं। जो भी हम Grade A के अंदर एक्टिविटी करते हैं, फॉर एग्जांपल हम पूरा का पूरा स्टराइल गुड्स उसमें डालते हैं, असेंबली पूरी डालते हैं, हम उसको ओपन करते हैं, उसको असेंबल करते हैं। उसी Grade A के अंदर फिर वायल डीपायरोजनेशन टनल से स्टरलाइज होके आती है, उसी के अंदर फिलिंग होता है, उसी के अंदर उस पर स्टॉपर लगता है, उसी के अंदर उसका कैपिंग होता है। तो ये जो पूरा मुझे एनवायरनमेंट चाहिए Grade A के अंदर, वो मुझे पूरा का पूरा बैक्टीरिया फ्री चाहिए, मुझे बैक्टीरियल काउंट जीरो चाहिए। उसके लिए वो Grade A है, उसके लिए वो क्लास हंड्रेड है या class three thousand five hundred twenty per hour feet cube per metre cube of particles है। ये इसलिए चाहिए कि मेरा पूरा का पूरा sterile content remain sterile during my entire process. इसी Grade A के अंदर हम क्या करते हैं, इसी Grade A को सिमुलेट करने के लिए हम मीडिया फिल करते हैं, इसी Grade A के लिए हम उसको पूरा का पूरा मेंटेन करते हैं, इसी Grade A के लिए पूरा air changes, air changes, smoke studies, पूरा इंटरवेंशन जो करते हैं उसकी स्मोक स्टडी करते हैं। ये सब इसीलिए करते हैं कि हम ये जानना, ये हम एश्योर करना चाहते हैं कि जो भी मैं Grade A में काम कर रहा हूँ उसकी वजह से मुझे उसके अंदर माइक्रोबियल कंटामिनेशन नहीं जाएगा, और उसके लिए ही हम क्या करते हैं, उसके लिए हम मीडिया फिल करते हैं। ये ये हो गई Grade A की बात। नाउ Grade B पे बात करते हैं। Grade B में कितने पार्टिकल होने चाहिए, कितने बैक्टीरियल काउंट होने चाहिए, आप गूगल कर लो, आपको मिल जाएगा। बट Grade B क्या है, Grade B क्यों ज़रूरी है? तो जो भी मैं Grade A में कंट्रोल करना चाहता हूँ तो उसका जो सराउंडिंग एरिया है उसका भी एक लेवल होना चाहिए, वो भी वो लेवल पे क्लीन होना चाहिए। तो उसके लिए वो Grade B है। Grade B में हम क्या क्या कर सकते हैं, जो मेरा पूरा का पूरा गाउनिंग प्रोसीजर है, जो पूरा पूरा एक्टिविटी हो रहा है, जो Grade A के बाहर का है, दैट इज़ Grade B. जब हम एसेप्टिक मैन्युफैक्चरिंग की बात करें, जहाँ पे मैं टर्मिनल स्टेरिलाइजर नहीं कर रहा हूँ, जहाँ पे मेरा आइसोलेटर नहीं है, तो मुझे सराउंडिंग एरिया Grade B चाहिए, उसका एक क्लासिफिकेशन है। Grade B area is supportive area to grade A. Again अगर हम हमारा ओपन डोर रैप्स है, अगर हम दरवाज़ा ओपन कर रहे हो तो आप Grade B में ओपन नहीं कर सकते हो, आपको एक सपोर्टिंग एल एफ चाहिए, लेमिनार एयर फ्लो चाहिए। क्यों? कि जो दरवाज़ा ओपन हो रहा है अगर Grade B में ओपन हो रहा है और उसी दरवाजे को अगर आप बंद करते हो तो जो एक्सपोज हुआ है Grade B में, वो Grade B का कंटामिनेशन Grade A में लेके जाएगा। इसके लिए जब भी, भी हम फिलिंग मशीन का डोर ओपन करने वाले हैं तो that should be supported by grade A L F.
Reason being we don't want to contaminate, हमको Grade B का कंटामिनेशन Grade A में नहीं चाहिए। उसके लिए ही हम स्मोक स्टडी करते हैं कि जब भी, भी डोर ओपन हो रहा है तो जो Grade A की एयर है, जो एयर फ्लो है वो Grade B की तरफ जा रहा है, वो ग्रेड वो वापस इनफ्लो नहीं आ रहा है, Grade B से अंदर नहीं आ रहा है। उसी चीज़ को इंश्योर करने के लिए हम स्मोक स्टडी करते हैं। जो भी हम इंटरवेंशन करते हैं उसके लिए हम स्मोक स्टडी करते हैं और हम यही प्रूव करना चाहते हैं कि मेरी जो भी एक्टिविटी मैं Grade A में कर रहा हूँ उसकी वजह से मेरा एसेप्टिक एनवायरनमेंट, मेरा प्रोडक्ट स्टेरिलिटी को कुछ इम्पैक्ट नहीं हो रहा है। उसके आगे Grade B में हम क्या करते हैं, Grade B में हम सारा मटेरियल ट्रांसफ़र करते हैं, हम स्टराइल गाउन कर, करके एक्टिविटी कर रहे हैं। जो मेरी फिल्ट्रेशन वेसल है उसको मैं ट्रांसफ़र कर रहा हूँ थ्रू Grade B. जो मेरे कनेक्शन जो है, अगर वो, अगर मुझे कुछ कनेक्शन करना है तो इधर वो Grade A में होना चाहिए या एक स्कीड होना चाहिए कि मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है उसी स्कीड से फिल्ट्रेशन हो रहा है, फिल्ट्रेशन से जा रहा है। There is a close piping, एक जो बोलते हैं ना कि S S I P sterilization in place वाली पाइपिंग है जो पूरे कंटेंट को फिलिंग मशीन तक ले जा रही है। अगर आप वेसल ट्रांसफ़र कर रहे हो, separate individual movable filtration vessel है, तो वेसल को स्टराइल करना है, उसका मूवमेंट होना है। अगर कुछ ग्रेड कुछ कनेक्शन करना है तो Grade A में ही होना चाहिए, अदरवाइज जैसे कनेक्टर है तो एस टू एस कनेक्टर, जो स्टराइल टू स्टराइल कनेक्टर है, जो आप Grade B में भी कर सकते हैं और उसकी वजह से आपका स्टेरिलिटी इम्पैक्ट नहीं होता है, तो उसको एस टू एस कनेक्शन करना है या उसका कनेक्शन एल एफ में होना है। तो Grade B का यूज़ ये है कि जो भी आप एक्टिविटी सराउंडिंग एरिया में कर, Grade A के सराउंडिंग में कर रहे हो, वो ग्रेड या Grade B होना चाहिए। और अगेन कोई भी स्टराइल मटेरियल Grade B में हमको एक्सपोज नहीं करना है, यानी sterile material should be expose only into the grade A, grade B is only the supporting area. Now coming to the grade C, grade B के बारे में हमने समझ लिया, अब Grade C के बारे में बात करते हैं। तो Grade C में क्या होना चाहिए? Grade C is is a preparatory activity area, जहाँ पे हम सारा का सारा प्रिपरेशन करते हैं। तो प्रिपरेशन में क्या आएगा, हम वायल वॉशिंग करते हैं, अगर एम्पिल फिलिंग लाएंगे तो एम्पिल वॉशिंग करते हैं, वो टनल रहेगा, वायल वॉशिंग रहेगा, टनल रहेगा, वो प्रिपरेटरी एक्टिविटी जो रहेगा वो Grade C में रहेगा। जो भी हम ऑटोक्लेव करने वाले हैं वो ऑटोक्लेव का जो प्रिपरेशन एक्टिविटी है, वॉशिंग एक्टिविटी ऑफ फिलिंग असेंबली हम वॉश कर रहे हैं, सिरिंजेस वॉश कर रहे हैं, नीडल्स को वॉश कर रहे हैं, हम रबर स्टॉपर अगर रेडी टू यूज़ है तो अदरवाइज हम रबर स्टॉपर वॉश कर रहे हैं, हम गारमेंट को वॉश कर रहे हैं, वो सब प्रिपरेटरी जो एक्टिविटी है, जब हम मिक्सिंग वेसल को वॉश कर रहे हैं, मिक्सिंग वेसल को प्रिपेयर कर रहे हैं, तो that all वो सारा का सारा होता है Grade C एरिया के अंदर। तो ये Grade C एरिया का यूज़ ये है कि Grade C एरिया के अंदर आप पूरी प्रिपरेशन एक्टिविटी कर रहे हो। प्रिपरेशन मतलब washing, preparation for sterilization, garment को वॉश किया तो उसको रैप कर रहे हो आप under L F, rubber stopper bag को आप प्रिपेयर कर रहे हो, जो सील्स है एल्यूमिनियम सील उसको आप प्रिपेयर कर रहे हो, वो सब होता है Grade C के अंदर। तो this is requirement of grade, this is the use of grade C area, जहाँ पे सारी प्रिपरेशन एक्टिविटी है। जो बैच मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस होता है, बैच मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस भी Grade C के अंदर ही होता है। तो Grade C के अंदर क्या हम करते हैं, preparation activity, washing activity, cleaning activity, preparation activity. जो मेरी फिलिंग असेंबलिंग है उसको मैंने क्लीन किया, उसको मैं रैप करूंगा। रैपिंग ऑफकोर्स रैप हमको लेमिनार एयरफ्लो वर्क स्टेशन के अंदर करना है, बट वो एक्टिविटी हो रही है Grade C एरिया के अंदर। तो ये Grade C का यूज़ है कि वो प्रिपरेटरी एक्टिविटी है वहाँ पे, और वो एक लोअर ग्रेड है from top most grade is grade A, उसके बाद Grade B आता है, उसके बाद Grade C आता है। वो तीनों का यूज़ मैंने आपको समझाया। अब बात करते हैं Grade D की। तो Grade D है वो सी का भी सपोर्टिंग एरिया है, वो Grade D है। Grade D का क्लासिफिकेशन क्या है, उसमें कितने पार्टिकल होने चाहिए, आप गूगल कर लो आपको मिल जाएगा। बट Grade C D का यूज़ क्या होता है, जहाँ पे प्रिपरेटरी एक्टिविटी की सपोर्टिंग एक्टिविटी हो रही है। फॉर एग्जाम्पल जो मटेरियल ट्रांसफ़र हो रहा है, जहाँ पे हम वायल को डी कार्टन कर रहे हैं, जहाँ पे हम प्रिपरेटरी एक्टिविटी, जहाँ पे मैं रबर स्टॉपर का जो लेके आया उसका अप जो आउटर लेयर है वो रिमूव करने वाला हूँ, जो सब जो एरियाज है, फॉर एग्जांपल फर्स्ट एयरलॉक जो मैं Grade C, फॉर एग्जांपल हम Clean Area जो बोल रहे हैं Grade C बोल रहे हैं, तो Grade C में जाने के लिए जो सबसे पहला एयरलॉक होगा वो Grade D होगा, उसके बाद Grade C आएगा, उसके बाद आपका Grade C चालू होगा। अगर हम Grade B की बात कर रहे हैं तो जो फर्स्ट एयरलॉक होगा वो Grade D होगा, उसके बाद सी आएगा, उसके बाद बी आएगा, and then B will continue. तो this is the how grade D works. Grade D is supporting area to grade C. तो Grade A का सपोर्ट एरिया कौन सा है, Grade B है। Grade B का सपोर्ट एरिया कौन सा है, Grade C. और Grade C का सपोर्ट एरिया कौन सा है, Grade D है। और उसके बाद आता है कंट्रोल एंड नॉन क्लासिफाइड। तो what is control and non classified? तो control and non classified area वो है जो हम बोलते हैं कॉरिडोर, जहाँ पे हम पूरा अगर साइट राउंड लेना है, पूरा विजिट करना है, पूरा एरिया देखना है, तो हम बाहर कॉरिडोर में घूम के हम वो एरिया को देखते हैं, जहाँ पे पूरा का पूरा नॉन स्टेराइल मटेरियल, जो प्राइमरी मटेरियल है या रॉ मटेरियल का मूवमेंट होता है, मैन मटेरियल मूवमेंट होता है, वो सी एन सी एरिया है। सी एन सी एरिया में हम टेम्परेचर को कंट्रोल करते हैं, वहाँ पे हम ह्यूमिडिटी को कंट्रोल करते हैं, बट वहाँ पे हम पार्टिकल काउंट को कंट्रोल नहीं कर रहे। वहाँ पे डिफ्यूजर्स लगे हुए, एयर चेंजेस सब होता है, बट उसका पार्टिकल काउंट का कोई लिमिट नहीं है। वो कंट्रोल बट नॉन क्लासिफाइड, वो कंट्रोल है। कंट्रोल मतलब टेम्परेचर हमने कंट्रोल किया है, हमने ह्यूमिडिटी कंट्रोल किया है, बट उसका हमने पार्टिकल काउंट को कुछ भी कंट्रोल नहीं डाला है, तो वो सी एन सी एरिया है। तो सी एन सी एरिया कौन से है, जहाँ पे मैं पैकिंग कर रहा हूँ, जहाँ पे मेरा वेयर हाउस है, जहाँ पे रॉ मटेरियल स्टोर है, जहाँ पे पैकिंग मटेरियल पूरा स्टोर किया गया है, जहाँ पे मेरा मैन मटेरियल मूवमेंट होने वाला है, वो सी एन सी एरिया जो फर्स्ट चेंज रूम है, जो मतलब हम घर से आए और सबसे पहले जहाँ पे हम फैक्ट्री गारमेंट चेंज कर रहे हैं वो सी एन सी एरिया है। उसका कोई पार्टिकल का कोई लिमिट नहीं है, वहाँ पे कोई माइक्रोबियल काउंट का कोई का, हम एक्सपोजर नहीं कर रहे हैं, वो जस्ट एक कंट्रोल है। तो आप समझिए कि एसेप्टिक मैन्युफैक्चरिंग की जब हम बात करते हैं तो सबसे पहला आता है Grade A जो सेंटर है, जो सबसे क्लीनेस्ट है। उसके बाद आता है Grade B जो सपोर्ट एरिया तो Grade A है। उसके बाद आता है Grade C जो सपोर्ट एरिया तो Grade B है। उसके बाद आता है Grade D जो सपोर्ट एरिया तो Grade C है। उसके बाद आता है नॉन क्लासीफाइड सीएनसी एरिया जो सपोर्ट एरिया तो Grade D है। और इतने सारे कंट्रोल हमको क्यों चाहिए? रीज़न बीइंग, जब हम वो बात करते हैं कि इंजेक्टेबल मैन्युफैक्चरिंग की, तो पार्टिकल्स और माइक्रोबियल्स वो सबसे अहम है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है। अगर माइक्रोबियल काउंट आया प्रोडक्ट में तो प्रोडक्ट रिजेक्ट है। अगर पार्टिकल्स ज़्यादा है तो पार्टिकल क्या करेंगे, that will support microbial contamination, that will support microbial carrier. इसके लिए ही पूरी सिस्टम हमने बनाई है कि जब हम घर से आते हैं तो हमको घर के कपड़े चेंज करने हैं, फैक्ट्री गारमेंट पहनना है। जब हमको Grade C में जाना है जाना है तो उसके ऊपर और एक गाउन पहनना है। जब हम Grade B में जाने वाले हैं तो हमको स्टराइल गाउन पहनना है। हम पूरी की पूरी एसेप्टिक एरिया प्रैक्टिसेस मेंटेन करते हैं। तो ये जो सारा का सारा जो सेटअप है, that is only to ensure that my product which is injectable, which is going in my blood, वो पेशेंट के ब्लड में सीधा जाने वाली है, तो उसमें कुछ भी कंटामिनेशन ना जाए, इसके लिए पूरा का पूरा एक क्लासिफिकेशन है। उसकी जो वैल्यूज़ है आपको गूगल पे मिल जाएगी, Grade A में क्या है, एट रेस्ट ऑपरेशन क्या कंडीशंस है, वो सब मिल जाएगा। बट उसका लॉजिक ये है कि grade A is the cleanest area where we operate, we open the sterile containers, we fill, we do the aseptic connections, where the sterilized product, sterilized, sterilized bulk is exposed, where the sterilized containers are exposed. Grade B is supporting area to grade A, जहाँ पे मैं सपोर्ट ये एक्टिविटी कर रहा हूँ, मटेरियल ट्रांसफ़र हो रहा है, स्टराइल गाउन हो रहा है। फिर उसके बाद Grade C है जहाँ पे preparation and manufacturing and cleaning हो रहा है, और Grade D है जो सी का भी सपोर्टिंग एरिया है जहाँ पे जस्ट मूवमेंट हो रही है, जहाँ पे मटेरियल लाया जा रहा है, ओपन करके Grade C में दिया जा रहा है। तो ये ये पूरा का पूरा सेटअप ये इंश्योर करता है कि मेरा पूरा classified area is capable that my sterile manufacturing is giving me a product which is actually sterile. उसमें माइक्रोबियल कंटामिनेशन नहीं है। उसको अगर मैंने पेशेंट को दिया तो पेशेंट की Health को कोई माइक्रोबियल रिस्क नहीं है, कोई बैक्टीरिया उनके बॉडी में नहीं जाएगा। तो ये पूरा समझाने का मतलब ये है कि हम एरिया क्लासिफिकेशन इसीलिए कर रहे हैं कि हम कंट्रोल करना चाहते हैं पार्टिकल्स को, हम कंट्रोल करना चाहते हैं माइक्रोबियल काउंट को। होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। You can subscribe to my YouTube channel PharmaVen, you can share this to your friends to spread the knowledge और help me to spread the knowledge. Thank you, thank you very much for watching my full video.